नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। Bihar में अपराधियों के मंसूबे बुलंद हैं, हौसले बुलंद हैं और बेखौफ होकर बदमाश जो हैं वो अपराध को अंजाम दे रहे हैं, किसी का उन्हें डर नहीं है। और एक बार फिर से राजधानी patna गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठी है। जमीनी विवाद का मामला बताया जा रहा है जिसमें कई राउंड गोलियां चली हैं और ये राजधानी patna की घटना है। patna के फुलवारी थाना क्षेत्र इलाके के निजी कंस्ट्रक्शन कंपनी के निर्माण कार्य चल रहे थे, उसमें मजदूरों के साथ मारपीट और गोलीबारी की घटना हुई है। दर्जनों बाइक से आए अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया है। जी हां, फुलवारी शरीफ थाना इलाके में एक निजी कंस्ट्रक्शन कंपनी का निर्माण कार्य चल रहा था। इसी बीच कुछ बदमाश आते हैं दर्जनों बाइक पर और मजदूरों के साथ मारपीट करते हैं और गोलीबारी की घटना हो जाती है। बेखौफ अपराधियों, बेखौफ बदमाश आते हैं और वो कई राउंड गोलियां चलती है। घटना की सूचना मिलते ही फुलवारी थाना की पुलिस मौके पर पहुंच जाती है। मामला गर्दनीबाग थाना क्षेत्र के हारून नगर स्थित बजरंग बली कॉलोनी का है, जहां दो पक्षों में जमीनी विवाद को लेकर दो प्रॉपर्टी डीलर के उनके समर्थकों के बीच गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया गया। आप देख सकते हैं किस तरीके से बदमाश जो हैं वो बेखौफ हैं और किस तरीके से हथियार लहरा रहे हैं और बेखौफ होकर आए हैं, किसी का उन्हें डर नहीं लग रहा है। इस घटना में एक साहिल नाम का शख्स है जिसे बांह में गोली लगी है, उसका इलाज अस्पताल में कराया जा रहा है। वहीं पुलिस ने घटनास्थल के पास से नौ खोखा और पांच बाइक को बरामद किया है। फिलहाल पुलिस मामले की पड़ताल में जुटी है। बताया जा रहा है कि पुरानी रंजिश और विवादित जमीन को लेकर दो पक्षों में गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया गया और जो बात निकल करके सामने आ रही है, पुलिस इस संबंध में फुलवारी शरीफ थाना प्रभारी सफीर आलम ने बताया कि सूचना मिली कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा अपार्टमेंट बनाया जा रहा था, जिसके मालिक मोहम्मद ताज इस अपार्टमेंट में जमीन को लेकर एक दूसरे पक्ष भी अपना दावा कर रहे थे। तो दो पक्षों के बीच यह विवाद हुआ है और इसमें कई राउंड गोलियां चली है। क्या कुछ कहना है थाना प्रभारी सफीर आलम का, वो आपको सुनाते हैं, सुनिए।
छः दो हज़ार बाईस को लगभग दिन में दोपहर दो बजे एक फुलवारी शरीफ थाना अंतर्गत बजरंग कॉलोनी में luck stone building private limited हैं, जिसके प्रोपराइटर मोहम्मद ताज हैं। उनके द्वारा अपार्टमेंट बनाया जा रहा था। इसी अपार्टमेंट में ज़मीन विवाद को लेकर एक दूसरे पक्ष भी अपना दावा कर रहे थे या बनाने का क्या था उसका विवाद अभी पूरा सामने नहीं आ पाया है। इसको लेकर एक पक्ष के लोग द्वारा यहाँ पे आके काम रुकवाया गया और इसको लेकर गोलीबारी की घटना की गई है।
कितनी राउंड गोलियां चली थी सर?
अभी तक नौ खोखा हम लोग को बरामद हो चुका है।
इसमें किस किसका नाम आया कौन घटना को अंजाम दिए क्या कुछ इसका?
फुलवारी के ही एक है मोहम्मद नौशाद मलिक, उन्हीं का नाम अभी तक लोगों द्वारा बताया जा रहा है। लिखित प्रतिवेदन प्राप्त नहीं हुआ, प्राप्त होने पर आगे का हम जानकारी देंगे।
कितने लोग घटना में घायल हुए हैं?
घायल हुए हैं।
एक व्यक्ति को हाथ में गोली लगी है, जो एक गोली लगी है जो अभी खतरे से बाहर
कितनी गोली लगी है सर?
कहाँ भर्ती कराया गया उन्हें?
एम्स में।
एमपी में भर्ती कराया।
हम्म।
किसी की अति गिरफ्तारी हुई है?
अभी गिरफ्तारी नहीं हुई है किसी की, देखा जा रहा है।
CCTV देखा गया? संख्या क्या है उन लोगों का जो आके यहाँ पे कर रहे हैं?
नहीं, अलग अलग लोग अलग अलग बता रहे हैं, अभी तक इस संबंध में लिखित प्रतिवेदन नहीं प्राप्त हुआ है।
तो आपने सुना थाना प्रभारी को क्या कुछ कह रहे हैं, वहीं प्रत्यक्षदर्शी एक गार्ड भी वहां पर मौजूद थे, गार्ड ने क्या कुछ कहा है वो भी सुन लीजिए।
हाँ।
आ उधर से निकले थरिया लेकर तब हम बोले हम लोग लेबर मिस्त्री है तब बस मार फटा से बस फाड़ उड़ दिया गोड़ आर सब मोबाइल वोबाइल सब चूर कर दिया।
हाँ। हाँ। कितने बजे की घटना है?
बस एक बीस हो रहा था।
गोली भी चलाया है।
गोली उधरे चल रहा था इधर नहीं इधर हम लोग के मालूम नहीं था अंदर में मालूम कुछ नहीं था उधरे चलाया था गोली।
हाँ हाँ। ये सब घा
घायल कौन हुए हैं?
घायल हुआ हमको मालूम नहीं सर वो माने कंपनी के स्टाफ लोग था हम तो लेबर मिस्त्री है
अच्छा।
हाँ।
तो हम लोग तो ऊपर से काम करके आए खाना खा रहे थे।
तो यहीं के स्टाफ को गोली लगी है।
हाँ हमको मालूम नहीं है सर।
क्या नाम है उसका? अच्छा।
किस चीज में गोली लगी है?
ये जो सीसी उसी जो शीशा उसा जो टूटा हुआ है ये उसी लोग का हमला के बाद वही लोग आके तोड़ा है।
हाँ हाँ वो हाँ हाँ हम हम भागे मारे फटा तो भागे तब आके सब तोड़ दिया।
हाँ।
हम तो अंदर में घुस रहा था बाकी अंदर में नहीं फोड़ा बस
तो गोली चलाने का कारण क्या था? कुछ
हमको मालूम नहीं सर
क्यों चलाया?
क्यों चलाया गोली?
नहीं मालूम नहीं सर।
कुछ नहीं पता है।
हम लोग काम करने वाला है हम लोग लोग दो अढ़ाई सौ था पूरा ही जाम में था रोड।
कितना लोग था? किस चीज से आया था?
पूरा रोड सब
बाइक से था।
सब बाइक से थे?
हाँ।
कितना बाइक होगा लगभग?
लगभग पचास साठ बाइक से ऊपर था।
अच्छा।
क्या क्या
पूरा बाइक के जाम था।
और सभी के हाथ सभी के हाथों में हथियार था?
नाम है?
सर हथियार नहीं देखे हम झूठ बात बोले। बाकी
गोली चलने की आवाज़ सुने हैं?
उन्हें तो पूरा एकदम पटापट करने लगा। हम तालुक थाली धोए धोए तालुक बस।
गोली चली है।
अब गोली चली नहीं चली सब नहीं देखे बाकी पटापट पूरा आवाज़ आने लगा। टीना उना उन्हें तोड़ने लगा फोड़ने लगा सब पूरा।
ठीक।
क्या नाम हुआ आपका?
बुधन कुमार।
बुधन कुमार।
तो सुना आपने गार्ड को पूरा मामला बता रहे थे किस तरीके से बदमाश आए, कई लड़के आए दर्जनों गाड़ियों से और उसके बाद ताबड़तोड़ फायरिंग करने लगे, मारपीट की उन्होंने और इसको लेकर दो पक्षों के बीच कहा, कहा जा रहा है कि दो पक्षों के बीच विवाद हुआ और कई राउंड गोलियां चली है। एक का नाम भी सामने आया है, मोहम्मद नौशाद मलिक गोली चला रहा था। एक व्यक्ति को हाथ में गोली लगी है जिसे एम्स में भर्ती कराया गया है। CCTV फुटेज भी सामने आया है। जी हाँ, CCTV फुटेज में आप देख सकते हैं किस तरीके से लड़के आ रहे हैं बाइक से और किस तरीके से घटना को अंजाम देने की कवायद चल रही है, कैसे घटना को अंजाम दिया जाए और बेखौफ होकर बाइक से आए हैं। तो एक बार फिर से राजधानी patna दहल गई है गोलियों की गूंज से, गोलियों की तड़तड़ाहट से और अपराधियों के मंसूबे जो हैं वो कम होने के नाम नहीं ले रहे हैं, हौसले बुलंद हैं।
जब बीजेपी विपक्ष में थी तब गुंडा राज, जंगल राज की बात कहती थी, जब नीतीश आरजेडी के साथ थे। अब नीतीश चूंकि बीजेपी के साथ हैं, अब उनका क्या कहना है? अब आरजेडी हमलावर है इस मुद्दे को लेकर। आपने देखा था कुछ दिन पहले तेजस्वी यादव ने किस तरीके से हमला बोला था सोशल मीडिया एक्स पर। उन्होंने कुछ ही घंटों में जो पूरे बिहार में वारदात हुई थी उसकी जानकारी उन्होंने दी थी, पूरी लिस्ट उन्होंने दी थी। और अब ये ताज़ा मामला पटना से ही आया है, जिसको लेकर अब हड़कंप मच गया है पुलिस विभाग प्रशासन में। देखना होगा कि क्या कार्रवाई होती है और कितने स्तर, बड़े स्तर पर कार्रवाई की जाती है ताकि ऐसी घटना दोबारा ना हो। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।